पाठ 19 पत्र लेखन letter writing. मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है। समाज में रहकर उसे हमेशा आपस में विचारों का आदान प्रदान करना पड़ता है। परिवार के सदस्यों को अध्ययन, रोज़गार इत्यादि के कारण घर से बाहर रहना पड़ता है। ऐसी परिस्थिति में दूर स्थित व्यक्तियों के साथ पत्र व्यवहार का प्रचलन हुआ। पत्र लिखना एक कला है। पत्र प्रायः दो प्रकार के होते हैं। एक, व्यक्तिगत पत्र, formal letter. दो, व्यवसायिक पत्र, इनफॉर्मल letter. व्यक्तिगत पत्रों की भाषा शैली आपसी बातचीत के अनुरूप होनी चाहिए। व्यवसायिक पत्रों की भाषा शैली औपचारिक होनी चाहिए तथा बात को एकदम नपे तुले ढंग से कहना चाहिए। दोनों ही प्रकार के पत्रों में इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि पत्र में जो कुछ लिखा जाए वह स्पष्ट रूप से लिखा हो, अर्थात उसमें लिखी गई भाषा सरल व स्वाभाविक हो। एक, अवकाश के लिए प्रधानाचार्य को प्रार्थना पत्र। सेवा में श्रीमान प्रधानाचार्य, जैन इंटर कॉलेज, बड़ौदा। विषय, अवकाश प्राप्ति हेतु। महोदय, सविनय निवेदन है कि मेरे बड़े भाई का विवाह दिनांक 25 जुलाई 2013 को होना तय हुआ है। मुझे भी विवाह में सम्मिलित होना है। अतः मैं दिनांक 25 जुलाई से 30 जुलाई तक अवकाश चाहता हूँ। आशा है आप मुझे छह दिन का अवकाश देने की कृपा करेंगे। सधन्यवाद। आपका आज्ञाकारी शिष्य नरेश कुमार। दिनांक 25 जनवरी 2013। दो, भ्रमण के संबंध में मित्र को पत्र। इलाहाबाद, दिनांक 20 एक 2013। प्रिय मित्र अजय, सप्रेम नमस्ते। मैं गर्मी की छुट्टी में कश्मीर घूमना चाहता हूँ। तुम भी मेरे साथ चल सकते हो। वहाँ का दृश्य बड़ा ही मनोहारी है। पर्वतों से गिरते हुए झरने बहुत ही अच्छे लगते हैं। वहाँ सेब, नारंगी, अखरोट के वृक्षों की अधिकता है। वहाँ जाना स्वास्थ्य के लिए भी लाभदायक है। क्या तुम मेरे साथ चलना चाहोगे? इस संबंध में उत्तर तुरंत देना। बड़ों को चरण स्पर्श और बच्चों को प्यार कहना। तुम्हारा अभिन्न मित्र नंद कुमार।
तीन, पिता का पत्र पुत्र को। अल्मोड़ा, दिनांक 28 एक 2013। प्रिय बेटा प्रताप, शुभाशीष। तुम्हारा पत्र मिला। यह जानकर प्रसन्नता हुई कि तुम्हारी परीक्षा बहुत अच्छी तरह से संपन्न हुई। मैंने तुम्हारे लिए पाँच सौ रुपए का मनी ऑर्डर भेज दिया है। आशा है पत्र के साथ वह भी मिल जाएगा। इन पैसों का सदुपयोग करना, अपनी पढ़ाई का विशेष ध्यान रखना। तुम्हारी माँ तुम्हें आशीर्वाद दे रही है। तुम्हारा पिता नरेंद्र सिंह गौर। चार, उत्तीर्ण होने पर पिताजी को पत्र। लखनऊ, दिनांक एक एक दो हजार तेरह। पूज्य पिताजी, सादर प्रणाम। आपको यह जानकर अत्यंत प्रसन्नता होगी कि मैंने सातवीं कक्षा की वार्षिक परीक्षा में निन्यानवे प्रतिशत अंक प्राप्त करके कक्षा में प्रथम स्थान प्राप्त किया है। मेरी इस सफलता के पीछे ईश्वर की कृपा और आपका आशीर्वाद है। यदि मुझे आपका सहयोग न मिलता तो यह सफलता प्राप्त करना कठिन था। माताजी को चरण स्पर्श। आपका आज्ञाकारी पुत्र शिशिर शुक्ल। पाँच, गांव की स्वच्छता हेतु प्रार्थना पत्र। सेवा में ग्राम प्रधान, शाहपुर, आजमगढ़। विषय, गांव की स्वच्छता हेतु। महोदय, सविनय निवेदन है कि हमारे गांव में गंदे पानी के निकास की समुचित व्यवस्था नहीं है। यहाँ गंदे पानी के बहाव हेतु नाली नहीं है, अतः रास्ते में गंदा पानी भर गया है। लोगों का आना जाना कठिन हो गया है। मच्छरों की भी अधिकता हो गई है। अतः हम आपसे निवेदन करते हैं कि गंदे पानी के निकास के लिए नालियां बनाई जाएं। सधन्यवाद। भवदीय सुशील कुमार, शाहपुर, आजमगढ़। दिनांक पंद्रह एक दो हजार तेरह। छह, जुर्माना माफ करवाने के लिए प्रधानाचार्य को प्रार्थना पत्र। सेवा में प्रधानाचार्य महोदय, लाल बहादुर शास्त्री स्कूल, लखनऊ। विषय, जुर्माना माफी हेतु। श्रीमान, सविनय निवेदन है कि मेरी माताजी की तबीयत अचानक खराब हो गई। उनकी देखभाल करने के कारण मैं दिनांक 25 तीन 2013 और 26 तीन 2013 को विद्यालय में उपस्थित न हो सका और न ही अवकाश के लिए प्रार्थना पत्र भेज सका। इस कारण कक्षा अध्यापक ने मुझे दस रुपए जुर्माना देने का दंड दिया है। मेरे परिवार की आर्थिक स्थिति संतोषजनक न होने के कारण मैं यह जुर्माना देने में असमर्थ हूँ। कृपया मेरा जुर्माना माफ करने की कृपा करें। सधन्यवाद। प्रार्थी मुकुल शर्मा, कक्षा सात अ, रोल नंबर 22, दिनांक सत्ताईस तीन दो हजार तेरह।